हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड आप सभी की डिमांड पे हमने वाइट लेवल के अंदर Delta Exchange को ऐड कर दिया है एंड चारों वेरिएंट ऐड कर दिए। चारों वेरिएंट कौन से अभी मैं आपको दिखा दूंगा। एंड ये वीडियो जो बन रही है nextlevelalgo पे बन रही है, ना कि nextlevelbot पे बन रही है। तो यहाँ पर nextlevelalgo पे हम वाइट लेवल सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जिसके अंदर यूज़र हमसे वाइट लेवल लेके लोगों को सेल करते हैं, लोगों से लोग ट्रेडिंग करते हैं। जैसे हमारा नेक्स्ट लेवल प्लेटफॉर्म है, nextlevelbot प्लेटफॉर्म है, सेम वैसे ही बन जाता है। आपके डोमेन पे होती है एंड आपके लैंडिंग पेज पे होती है। यूज़र आता है, अकाउंट बनाता है, आपको पेमेंट करता है और अपनी एल्गो करता है। इस तरीके का कुछ ये सिस्टम है। एंड ज़्यादा जानकारी के लिए क्या होगा, डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दूंगा। जो भी वाइट लेवल से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाई है उसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी आ जाते हैं कि मैं लाइव ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा आपको Delta Exchange पे कि आपके यूज़र कैसे काम करेंगे और मैंने कौन कौन से वेरिएंट ऐड कर रखे हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम nextlevelalgo पे और ये लैंडिंग पेज है। अगर आपको प्राइजिंग वगैरह पता करनी है तो आप यहाँ देख सकते हो, मंथली और ईयरली, एंड साथ ही आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो जैसे हम डैशबोर्ड पे चलेंगे, डैशबोर्ड पे जाने के बाद एपीआई पे चलेंगे एंड एड एपीआई पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम Delta Exchange को सिलेक्ट करेंगे। ये सारे ब्रोकर हमने वाइट लेवल के अंदर ऐड कर दिए हैं। ये नहीं है कि सबके अलग अलग पैसे ले रहे हैं। जो प्लान हम दे रहे हैं बारह हज़ार रुपये मंथली वाइट लेवल पे एंड उसके अंदर आपको सारे ब्रोकर मिल रहे हैं। एंड नेक्स्ट कौन सा ब्रोकर ऐड करना वो मुझे आप बता देना। अभी मैं नेक्स्ट जो ऐड करने जा रहा हूँ, धन को ऐड करने जा रहा हूँ, अभी तक हमने ये ब्रोकर ऐड कर दिए। तो जैसे ही मैं डेल्टा पे क्लिक करूँगा एंड वर्जन पे जाएंगे तो आपको चार वर्जन मिलेंगे। इसके अंदर डेल्टा इंडिया हो गया, टेस्टनेट टेस्टनेट डेल्टा इंडिया हो गया, डेल्टा ग्लोबल हो गया एंड टेस्टनेट ग्लोबल डेल्टा हो गया। तो ये चार वेरिएंट हैं जिनके एंड पॉइंट डेल्टा की ऑफिशियल साइट पे चारों अलग अलग मिल रखी है, तो चारों हमने ऐड कर दिए। ऑप्शन फ्यूचर आपके यूज़र ईजिली कर पाएंगे और मैं लाइव दिखाऊंगा। जब आप एपीआई ऐड कर लोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की एपीआई आएगी जो कि मैंने पहले से ऐड कर रखी है एंड ऑन कर रखा है। जैसे ही आप इसे ऑन कर दोगे उसके बाद जो भी ट्रेडिंग उसे ऑर्डर डालोगे वो आपके यहाँ पर आने लगेंगे एंड मैं लाइव डेमो दिखाने वाला हूँ आपको। तो मैं ट्रेडिंग व्यू पे चलता हूँ। अब मैं ट्रेडिंग व्यू पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके यूज़र जो ऑर्डर डालेंगे या आप ट्रेडिंग करते हो एल्गो से, तो वो आप ऑटोमेशन से करोगे। आप अपना कोई इंडिकेटर लगाओगे, वो जब भी सिग्नल देगा आपके ऑर्डर ऑटोमेटिकली लग जाएंगे। इंटरनेट है, लाइट है, नहीं है, ये मैटर नहीं करता। आपका पीसी ऑन है ऑफ है, ये मैटर नहीं करता। एंड साथ ही अगर आप मल्टी अकाउंट मैनेजमेंट करना चाहते हो कि आपके यूज़र ने पाँच ऑर्डर लगा, पाँच एपीआई ऐड कर दी आपके प्लेटफॉर्म पे एंड जब वो ऑर्डर डाले तो पांचों में लग जाए, तो ये सारी भी आपको फैसिलिटी इसके अंदर मिलती है जो nextlevelalgo आप वाइट लेवल लेते हो। एंड मैंने यहाँ पर तीन लाइन डाल रखी है क्योंकि मैं डेमो के लिए जो लूँगा वो हॉरिजेंटल लाइन लूँगा और आप इंडिकेटर पे काम कर सकते हो। तो मैं अलर्ट्स बनाने जा रहा हूँ। अलर्ट्स बनाने से पहले मैं क्या करता हूँ, मैं सेंटेक्स पेज को ओपन कर लेता हूँ। आप यहाँ जाओगे सेंटेक्स पेज पे जैसे ही क्लिक करोगे, मैं आपके सामने क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो इस पेज पे आ जाओगे, डेल्टा ऑल पे आओगे, एक ही सेंटेक्स बनाना है जो चारों में काम करेगा। जो यूज़र ने एपीआई ऐड करी होगी उसके हिसाब से वो काम करेगा कि उन यूज़र ने सामने वाले ने क्या ऐड कर रखा है। तो मैंने डेल्टा टेस्टनेट ऐड कर रखा है। अगर आप देखोगे, मैं इसे बंद कर देता हूँ, तो डेल्टा टेस्टनेट पे मेरे पास कोई ऑर्डर नहीं है एंड इसके अंदर कोई ऑर्डर तो नहीं है। एंड मैं एक चीज़ देख लूँ, एक सेकेंड, तो हाँ इधर आ जाते हैं। तो ऊपर देखो मेरे को दिख रही है कॉल बीटीसी एंड ये कॉल दिख रही है कि भाई इस प्राइस में मिल रही है। तो मैं क्या करता हूँ, इस सिंबल को भी कॉपी कर लेता हूँ एंड इस सिंबल को कॉपी, पहले मैं आपको है ना ऑप्शन में ऑर्डर लगा के दिखा देता हूँ, वो भी ऑटो स्ट्राइक प्राइस के साथ। तो मैंने इसे कॉपी करा एंड कॉपी करने के बाद मैं चलता हूँ डेल्टा पे एंड यहाँ पर जाने के बाद मैं ऑटो स्ट्राइक प्राइस ले लेता हूँ, एक ऑटो स्ट्राइक प्राइस का सेंटेक्स बना देता हूँ। तो यहाँ सिंबल डालने को कह रहे हैं, मैंने सिंबल डाला एंड सिंबल के अंदर ध्यान रखना है, ये ऑटो स्ट्राइक प्राइस करते हैं तो उसके अंदर हम प्राइस तो डालते ही नहीं, क्योंकि हमें पता ही नहीं कि प्राइस क्या आएगा। तो हम इसे बंद कर देते हैं। आपके सामने मैं इसे बंद कर रहा हूँ एंड uh, मतलब प्राइस को uh, हटा दिया मैंने। खाली यहाँ पर सिंबल का नाम है, पहले तो ये है कि ऑप्शन टाइप क्या है, कॉल एंड पुट, फिर सिंबल का नाम है एंड एक्सपायरी है। उसके बाद मैं क्वांटिटी लेना चाहता हूँ एक, इसमें कॉन्ट्रैक्ट साइज होता है एंड ये वो है कि आप कितने ऊपर कितने नीचे लेना चाहते हो। मैं अभी जीरो कर देता हूँ एंड माइनस कर देता हूँ। जब जीरो कर रहे हो माइनस प्लस कुछ भी सिलेक्ट कर दो। जो नियर है इसमें 200 कर लेता हूँ, क्योंकि जो Delta Exchange में ऑप्शन में गैप चलता है 200 पॉइंट का चलता है। एसएलटीपी में लगाने की जरूरत नहीं करता एंड कॉपी कर देता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ आता हूँ एंड यहाँ पर आने के बाद मैं अलर्ट्स बना लेता हूँ इसे, ऐड अलर्ट्स। और वेबहुक मैंने पहले से डाल रखा, आप देख सकते हो। एंड आपके यूज़र को क्या करना पड़ेगा, आपकी साइट पे आके एंड उन्हें यूज़र डाल क्या कहते हैं वेबहुक लेना पड़ेगा। कहाँ मिलेगा दिखा देता हूँ। वो डैशबोर्ड पे आएंगे एंड जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो वेबहुक लिख सकते हैं। तो मैंने इसे पे क्लिक कर दिया तो ये कॉपी हो गया। अब सेंटेक्स जो कॉपी करा था वो हट गए, तो फिर से मुझे सेंटेक्स कॉपी करने पड़ेंगे। मैं दोबारा से कॉपी कर लेता हूँ। अब हो गए कॉपी सेंटेक्स एंड मैं यहाँ आया और मैंने यहाँ पर ये सेंटेक्स को डाल के इधर लिख दिया लॉन्ग, ठीक है जी। एंड लॉन्ग लिखने के बाद क्रिएट कर दिया एंड एक पहले से अलर्ट्स बना हुआ है, इसे रिमूव कर देता हूँ क्योंकि ये बेकार में बना हुआ है। तो अगर आप देखोगे लॉग के अंदर कोई भी लॉग नहीं है एंड Delta Exchange पे भी जाके देखेंगे तो ओपन पोजीशन के अंदर कोई पोजीशन नहीं, सॉरी पोजीशन के अंदर कोई पोजीशन नहीं है। तो हम इसे ट्रिगर कराते हैं। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ, लाइन को कैंडल पर रख देता हूँ, यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया एंड हम Delta Exchange पे जाएंगे तो आप देखो ये ऑर्डर आ चुका है। तो ऑर्डर किस में आया है, ये ऑटोमेटिक इनने डिसाइड कर लिया कि भाई ये वाली कॉल लेनी है। क्यों डिसाइड कर लिया? क्योंकि जो प्राइस चल रहा था, एक बार देख लेता हूँ डेल्टा पे क्या प्राइस चल रहा था। डेल्टा पे प्राइस चल रहा था करीबन, आप देख सकते हो सिक्स ट्रिपल एट टू चल रहा था। तो इसका जो नियर बाय बनता है वो बनता है six nine double eight six six eight nine double zero, तो उसने उसी स्ट्राइक प्राइस के अंदर कॉल का ऑर्डर लगा दिया, क्योंकि यूजर को नहीं पता कि कब सिग्नल आएगा, नियर बाय उनने ले लिया। एंड साथ ही में आप इसको ऊपर नीचे करना चाहते हो, in the money out the money, तो वो भी आप सेंटेक्स के थ्रू कर सकते हो। आपके यूजर यहाँ पर भाई जो भी बनता है, जैसे अभी जो बना हमारे पास उससे हज़ार पॉइंट और ऊपर लेना था तो यहाँ पर वो थाउजेंड टाइप करके प्लस कर देंगे या माइनस कर देंगे तो नीचे का लेगा। इस तरीके से ऑटो स्ट्राइक प्राइस काम करता है। ये तो आपने देख लिया। अब इसे हम कॉपी कर लेते हैं, साथ ही हम इसको एग्जिट भी करके दिखा देता हूँ मैं आपको। इधर गया एंड यहाँ जाने के बाद मैं एग्जिट के सेंटेक्स पे जाके एग्जिट ऑर्डर का बना लेता हूँ। ये ट्रांजेक्शन टाइम ऑप्शनल है तो मैं सिंबल डाल देता हूँ क्योंकि सिंबल कंपलसरी है एंड जनरेट करा तो ये मेरे पास सेंटेक्स जनरेट हो गया। इसके अंदर हमें ये नहीं पता कि भाई हमारा सिंबल एक्सपायरी सॉरी हमें uh, इसके अंदर हम ये बता दें कि ये स्ट्राइक प्राइस को हमें एग्जिट करना है, तो इसके अंदर मतलब हम स्ट्राइक प्राइस सॉरी एक्सपायरी को एग्जिट करना है और सिंबल बता दिया, इतना ही बताना जरूरी होता है। कॉपी करा हमने एंड कॉपी करने के बाद अगर आप देखोगे मैं येलो लाइन के अंदर एग्जिट का सेंटेक्स बनाने जा रहा हूँ, तो ये मैंने सेंटेक्स डाला एंड इधर कर देता हूँ एग्जिट, तो ये एग्जिट का डाला। तो इस तरीके से आपके यूज़र अगर आप NextLevelBot यूज़ करते थे तो आपको पता होगा किस किस तरीके के ऑर्डर लगाए जाते हैं, सिमिलर ही है। एंड अगर आप देखोगे ये ऑर्डर लगा हुआ है मेरा, एक कॉन्ट्रैक्ट से लगा हुआ है इधर, एंड मैं इसे एग्जिट करने जा रहा हूँ। तो एग्जिट करने के लिए जैसे मैं इस लाइन को ट्रिगर कराता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन से, यहाँ पर एक अलर्ट्स आएगा, एग्जिट का अलर्ट्स आ गया। अगर इधर जाके देखेंगे तो ये एग्जिट हो जाएगा। तो अभी ये एग्जिट नहीं हुआ है, इसका पीछे एक रीज़न होगा, वो मुझे समझना होगा। एंड मैं पहले आपको देख के वो रीज़न भी बता देता हूँ क्यों एग्जिट नहीं हुआ। तो हम डैशबोर्ड पे चलते हैं एंड डैशबोर्ड पे चलने के बाद यूज़र लॉग पे चलते हैं एंड यहाँ पर जाके देखते हैं कि क्यों एग्जिट नहीं हुआ। तो यहाँ पर एग्जिट ना होने का कारण जो हो सकता है, एक बार मैं देख लेता हूँ कि इधर आया क्या है। इधर आया, अच्छा यहाँ मेरे से एक गलती हो गई, यहाँ पर टी एस नहीं आएगा, यहाँ पर ए एस आएगा, अल्टरनेटिव सिंबल आएगा। तो जो सेंटेक्स हमने जनरेट करा था उसकी तरफ से बाय डिफ़ॉल्ट टी एस आ रहा है और ए एस आना चाहिए। वो मैं सेंटेक्स में तो फिक्स कर दूंगा, पर आपके लिए भी मैनुअली मैं इस चीज़ को करके दिखा देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, एड सेंटेक्स पे जाता हूँ एंड जो टी एस है इसे ए एस कर देता हूँ क्योंकि अल्टरनेटिव सिंबल है। अल्टरनेटिव मैं बता दूँ टी एस ट्रेडिंग सिंबल होता है जिसमें हमें पता होता है हमें पर्टिकुलर कौन सी स्ट्राइक प्राइस को एग्जिट करना है। इसमें इसे पता ही नहीं भाई कौन सी स्ट्राइक प्राइस एग्जिट करनी है, इसे बस ये पता है कि भाई आगे के ये वर्ड मिलने चाहिए और स्ट्राइक एक्सपायरी मिलनी चाहिए तो एग्जिट कर दो। स्ट्राइक प्राइस नहीं पता, हो सकता है कि उसके पास पांच तरह की स्ट्राइक प्राइस हो अलग अलग, एंड कौन सी उसे भी नहीं पता क्योंकि ऑटो स्ट्राइक प्राइस से तो ऑर्डर ऑटोमेटिकली आ रहे हैं। तो भाई एक्सपायरी बता दी, उसके हिसाब से इसे एग्जिट करना है। तो हम सेव कर लेते हैं। अभी अगर आप देखोगे ट्रेड एग्जिट यहाँ पर आप देखोगे तो एग्जिट नहीं हुई है, और मैं दोबारा से ट्रिगर कराता हूँ। तो इसके अंदर हमने जो फैसिलिटी दी है ना, एडमिन भी यूज़र के क्या लोग आए हैं, क्या एरर आया है वो देख सकते हैं, साथ ही यूज़र भी देख सकता है और एडमिन को अपनी रिक्वेस्ट आईडी बता सकता है। तो अभी हिट नहीं हुआ है, मैं अभी अपनी बात पूरी करने लग गया था, वेट करते हैं, यहाँ पर हिट हुआ एंड इधर जाते हैं, ये एग्जिट हो गया। तो आपके सामने ही एग्जिट हो गया, आपने देखा। हाँ, मैं ये कह रहा था कि जैसे मैं मैंने क्या करा, मैं अगर आप देखोगे तो यूज़र जो एडमिन होगा, जो वाइट लेवल लेगा, तो उसको ये ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं आपको बेसिक दिखा देता हूँ। और बेसिक में ये अगर आप देखोगे तो इस तरीके का डैशबोर्ड है, मैंने पहले भी दिखा रखा है। एंड ये तो था डैशबोर्ड की भाई किसने कितनी इनवॉइस ली है, क्या प्लान लिया वगैरह वगैरह। एंड ये है यूज़र लोग, जिसके अंदर ये दिखता है कि यूज़र का जो डेटा है, मतलब जो भी ऑर्डर लगाए हैं वो किस वजह से नहीं चले। सपोज मानो एक यूज़र है जिसका एक ऑर्डर नहीं लगा, वो आपको अपनी रिक्वेस्ट आईडी देगा और आप उसे सर्च करोगे। एज एग्जांपल यूज़र ने ये रिक्वेस्ट आईडी दी और आप सर्च करोगे तो आपके सामने पता चल जाएगा कि यूज़र ने क्या सेंड करा था और इसके बिहाफ पे क्यों ऑर्डर नहीं लगा, क्योंकि इसके जो ब्रोकर लोग होंगे यहाँ बनेंगे, आप यहाँ सर्च करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा धीरे धीरे कि क्यों नहीं बना, और आपके उसकी उसको सपोर्ट कर सकते हो कि भाई ये गलती कर रहे हो आप, या ब्रोकर की साइड से ये इशू आ रहा है इसलिए आपके ऑर्डर नहीं लग रहे। तो मैंने आपको एक लाइव ऑर्डर लगा के दिखा दिए एंड साथ ही मैं आपको एक फुल्ली एल्गो का ऑर्डर लगा के दिखा देता हूँ फ्यूचर के अंदर। अभी तो हमने ऑप्शन में काम करा था, तो इधर चलते हैं, फुल्ली एल्गो पे चलते हैं एंड बाय कर लेते हैं एक बीटीसी, बीटीसी यूएसडीटी ले लेते हैं, क्वांटिटी ले लेते हैं दस कॉन्ट्रैक्ट एंड टीपीएसएल भी ले लेते हैं, सौ रुपये का एसएल ले, सौ पॉइंट का एसएल और सौ पॉइंट का आ, हमने ये ले लिया, क्या कहते हैं इसे, टीपी ले लिया। ये हमने बाय का सेंटेक्स बनाया है, तो बाय वाला हम इधर एडिट कर डाल देते हैं। ये हमने मॉडिफाई कर दिया, पहले वाले जो ऑटो स्ट्राइक प्राइस का था उसे डिलीट कर दिया। एंड दूसरा एक सेल का बना लेते हैं फुल्ली एल्गो में। ये मैं अभी शॉर्ट कर रहा हूँ, आप चाहो तो दोबारा से कर सकते हो। मैं सेल पे क्लिक करके एंड कॉपी कर लेता हूँ, तो ये कॉपी हो जाएगा एंड रिवर्स सेंटेक्स बन जाएगा। तो एक दूसरा अलर्ट्स बना देता हूँ जिसका नाम रख देते हैं हम शॉर्ट। वेबहुक डालने की मुझे बार बार जरूरत इसलिए नहीं पड़ रही क्योंकि मैंने एक में डाल दिया, एक में डाल दो तो वो अपने आप ही दूसरे में भी आता है। तो एक बार मैं इसे हटा दूँ। हाँ, तो अगर आप देखोगे तो अब मेरे पास दो अलर्ट्स हैं और यहाँ पर देखोगे तो कोई भी ट्रेड नहीं है। तो जैसे यूज़र का लॉन्ग का ट्रेड बनता है, जैसे मैंने मैं मैनुअल ट्रिगर कराता हूँ, जैसे आपको पता हॉरिजॉन्टल लाइन से लॉन्ग का ट्रेड बना, तो इनने क्या करा, एक पोजीशन लगा दी। इनने पहले पुरानी पोजीशन काटी है, पर पुरानी पोजीशन इसे मिली नहीं, तो इनने फॉल्स कर दिया, नहीं काटी क्योंकि है ही नहीं तो काटेगा क्या। और दस कॉन्ट्रैक्ट से इनने आपके आगे बाई की पोजीशन लगा दी। अब देखो जैसे ही सेल का सेंटेक्स ट्रिगर होता है, सेल का अलर्ट ट्रिगर होता है, ये बाई को काटेगा और सेल की लगा देगा। एक लाइव दिखा देता हूँ मैं आपको। मैंने यहाँ ट्रिगर कराया, यहाँ शॉर्ट आएगा, आया एंड इधर चलते हैं। तो इनने बाई की काटी, बाई की काटने के बाद इनने ये सेल का ऑर्डर लगा दिया। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये अभी जो रेड हो रखा है, रेड का मतलब ये शॉर्ट का है, तो शॉर्ट का सिग्नल लगा दिया। तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि हमने वाइट लेबल ऐड कर दिया है। एंड वाइट लेबल की पूरी वीडियो प्राइस क्या है, कैसे क्या दे रहे हैं, सारी चीज़ें बताई थी। मार्केट में सबसे लो प्राइस पे दे रहे हैं एंड फुल सपोर्ट एंड कोई हिडन चार्ज नहीं, किसी तरीके का कोई मेंटेनेंस चार्ज नहीं, जितना हमसे हो सकता है हम वो कर रहे हैं। एंड मैं आपको ये बता दूं कि नेक्स्ट लेवल जो नेक्स्ट ब्रोकर ऐड करेंगे, धन ऐड करेंगे, अगर आप कुछ चाहते हो तो मुझे बता देना कि नेक्स्ट ब्रोकर कौन सा ऐड करा जाए, जिसकी ज़्यादा डिमांड होगी उसको ऐड कर दिया जाएगा। Thank you for watching this video and bye.